नमस्कार, मैं हूं कृष्णानंद सिंह और आप देख रहे हैं YouTube channel education portal Krishna. आज के इस वीडियो में सौर मंडल यानी कि Solar system, जो कि geography का एक भाग है, इससे जो महत्वपूर्ण प्रश्न बनता है उसका संग्रह किया गया है। कुल प्रश्नों की संख्या यहाँ पे 50 रखी गई है, लेकिन हर प्रश्न से कुछ न कुछ पार्ट्स प्रश्न भी, पार्ट्स उत्तर भी जुड़ा हुआ होगा, जिसका अध्ययन हम लोग करते चलेंगे। तो 50 से अधिक प्रश्न का यहाँ पे अध्ययन किया जा सकता है। इन प्रश्नों को यदि आप याद रखते हैं तो Solar system से जो प्रश्न पूछे जाते हैं वह प्रश्न आपके लिए सफिशिएंट हो जाएगा। प्रश्न की शुरुआत करेंगे, लेकिन इसके पहले आपसे छोटा सा एक निवेदन है, यदि आप चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लेंगे परीक्षा की तैयारी के लिए, और वीडियो पसंद होने पर, यदि वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करना ना भूलेंगे। चलिए पहले प्रश्न की शुरुआत करते हैं। सौरमंडल के बारे में विश्व के समक्ष यानी कि विश्व के सामने जानकारी प्रस्तुत करने का श्रेय किस विद्वान को है? ऑप्शन है गैलीलियो, स्टीबो, कोपरनिकस, केपलर। तो सौरमंडल के बारे में अर्थात Solar system के बारे में विश्व के समक्ष, विश्व के सामने जानकारी प्रस्तुत करने का श्रेय कोपरनिकस को है। कोपरनिकस का फुल नाम के बारे में यदि जानकारी लेना हो तो कह सकते हैं कि यह निकोलस कोपर यानी कि निकोलस कोपरनिकस के रूप में जाना जाता था। इसको लिख लेते हैं, निकोलस, निकोलस कोपरनिकस इसका फुल नाम था। और निकोलस कोपरनिकस गणितज्ञ भी थे, यानी गणित के बारे में इनको काफ़ी जानकारी थी, इसलिए ये गणितज्ञ के रूप में भी जाने जाते हैं। इसके साथ-साथ यह खगोल शास्त्री भी थे, खगोल शास्त्री। और निकोलस कोपरनिकस ग्रीक के निवासी थे, ग्रीक में इनका जन्म हुआ था। अगले प्रश्न है दूसरा नंबर, सूर्य के चारों ओर घूमने वाले खगोलीय पिंड क्या कहलाते हैं? सूर्य के यानी बीच में यह सूर्य है और अपनी अपनी कक्षा में घूमने वाले, इस प्रकार से कक्षा होती है उन खगोलीय पिंड को घूमने के लिए। जो खगोलीय पिंड अपनी अपनी कक्षा में घूमते रहता है उस खगोलीय पिंड को क्या कहा जाता है? ग्रह, उपग्रह, क्षुद्र ग्रह, पुच्छल तारा। तो उसे ग्रह के रूप में जाना जाता है। यानी कि ग्रह की यदि परिभाषा हो तो इस प्रकार से कह सकते हैं कि ग्रह वह खगोलीय पिंड है जो सूर्य की परिक्रमा करते हैं, सूर्य के चारों ओर घूमते रहते हैं।
इसी में वह ग्रह के बारे में हम लोग जानकारी प्राप्त करें तो सबसे पहले पहला ग्रह जो कि सूर्य के नज़दीक है बुध है। इसके बाद शुक्र आपका हो जाएगा। दूरी के अनुसार से यहाँ पे हम लोग समझ रहे हैं बुध, शुक्र, इसके बाद पृथ्वी है, पृथ्वी के बाद मंगल जो सूर्य की दूरी के अनुसार से होते जा रहा है। मंगल के बाद बृहस्पति हो जाएगा, फिर बृहस्पति के बाद शनि, शनि के बाद यूरेनस और अंतिम में नेपच्यून हो जाएगा जो कि आठवें ग्रह के रूप में जाना जाता है। तीसरा नंबर प्रश्न है, ग्रहों की गति का नियम किसने प्रतिपादित किया, यानी किसने प्रस्तुत किया या तो किसने दिया? ग्रहों की गति का नियम न्यूटन, केपलर, कोपर्निकस या तो फिर गैलीलियो। तो ग्रहों की गति का नियम केपलर महोदय के द्वारा दिया गया है, यानी कि केपलर महोदय ने ग्रहों की गति यानी ग्रह में जो गति होती है उसके नियम को प्रतिपादित किए थे। ऑप्शन नंबर बी होगा आपका सही। इसके बाद चौथा नंबर प्रश्न है, सौर मंडल में कुल कितने ग्रह हैं? अभी इसकी चर्चा हम लोग कर चुके हैं। सौर मंडल में कुल ग्रहों की संख्या आठ है, जिसे हम लोग फिर से रिमाइंड कर लें। पहला हो गया बुध, उसके बाद दूसरा शुक्र, तीसरा पृथ्वी, चौथा मंगल, उसके बाद बृहस्पति, शनि, यूरेनस और आठवां में नेपच्यून है। तो इस प्रकार से सौर मंडल में, solar system में कुल ग्रहों की संख्या आठ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते ग्रह का वेग, यानी कि सूर्य के सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हुए ग्रह का वेग क्या होता है? नियत रहता है, अधिकतम होता है जब सूर्य के समीप होता है, अधिकतम होता है जब सूर्य से दूर होता है, कुछ नहीं कहा जा सकता है। तो सूर्य के चारों ओर जितने भी ग्रह हैं, यानी कि आठ ग्रह की जो संख्या बताई गई है, वह यदि चक्कर लगाते रहते हैं तो सूर्य के नज़दीक जब वे पहुंचते हैं तो उनके, उनका वेग अधिक हो जाता है, यानी कि अधिकतम होता है जब सूर्य के समीप वे पहुंच जाते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही होगा। इसके बाद अगला प्रश्न है छठा नंबर, अंतरिक्ष में कुल कितने तारामंडल हैं? अंतरिक्ष में तारामंडल यानी कि तारा के समूह तारामंडल कहलाएगा, तो उसकी संख्या कितनी है? सतासी, अठासी, नवासी, नब्बे। तो ऑप्शन नंबर सी आपका यानी कि 89 तारामंडल है अंतरिक्ष में कुल।
अगला प्रश्न है सातवां number, Nix Olympia Columbus, Nix Olympia Columbus पर्वत किस ग्रह पर स्थित है? बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल। तो यह मंगल पर स्थित है एक पर्वत जो कि निक्स ओलंपिया कोलंबस के रूप में जाना जाता है। ऑप्शन नंबर डी होगा। अगला प्रश्न है आठवां नंबर, पार्थिव ग्रहों की संख्या कितनी है? तीन, चार, पाँच, छः। तो पार्थिव ग्रह इसकी संख्या चार होती है, जिसे पार्थिव ग्रह कही जाती है। अगला प्रश्न है नंबर नंबर, सूरज के यानी सूरज के विपरीत दिशा में घूमने वाला ग्रह है। सूरज के विपरीत दिशा में घूमने वाला ग्रह, यहाँ पे दो ग्रह लिया गया है, बुध शुक्र, पृथ्वी शुक्र, अरुण वरुण, शुक्र और अरुण। तो यहाँ पे सूरज के विपरीत दिशा में घूमने वाले ग्रहों की संख्या दो है, जो है शुक्र और अरुण। यह सभी ग्रह, इन ग्रहों को छोड़ दी जाए दो ग्रह को, तो जो शेष छह ग्रह बचते हैं वह सूर्य के दिशा में घूमते हैं, यानी सूर्य यानी एक ही दिशा में घूमते हैं, लेकिन सूर्य के विपरीत दिशा में घूमने वाले ग्रह की संख्या दो है और वह है शुक्र और अरुण। अगला प्रश्न है दसवां नंबर, सौर मंडल का जन्मदाता किसे कहा जाता है? सौर मंडल का जन्मदाता ऑप्शन के अनुसार से हमें खोजना है, सूर्य, पृथ्वी, बृहस्पति, शनि। तो सौर मंडल का जन्मदाता सूर्य को कहा जाता है, ऑप्शन नंबर ए होगा। यानी बीच में सूर्य है, इसके इर्द गिर्द ग्रह, उपग्रह, तारे, तारा समूह इत्यादि होते हैं। इसी वजह से सौरमंडल का जन्मदाता या तो जनक सूर्य को कहा जाता है। अगला प्रश्न है ग्यारह नंबर, ब्रह्मांड में विस्फोटी तारा कहलाता है। कहलाता है, इसको आकर पढ़ेंगे। ब्रह्मांड में विस्फोटी तारा कहलाता है। ऑप्शन है धूमकेतु, अभिनव तारा, उल्का, इनमें से कोई नहीं। तो ब्रह्मांड में विस्फोटी तारा अभिनव तारा कहलाता है, यानी कि जो नए तारे हैं अभिनव, वह विस्फोटी तारा के रूप में जाना जाता है, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न में हम लोग चलें, सूर्य के संगठन में सहायक गैस, यानी कि सूर्य के निर्माण में, सूर्य के कंपोजिशन में, सूर्य के बनने में कौन से सहायक गैस है? तो ऑप्शन दिया हुआ है। तो सूर्य के निर्माण में हम लोग समझ लें कि इसमें H2 और हीलियम इसकी प्रधानता होती है। तो ऑप्शन डी में आपका यह दिया हुआ है, तो डी नंबर सही होगा।
इसके बाद अगला प्रश्न है तेरह नंबर, सूर्य के मध्य भाग को क्या कहा जाता है? यानी सूर्य के बीच वाले भाग को क्या कहेंगे? समताप मंडल, प्रकाश मंडल, वर्ण मंडल या तो फिर हो जाएगा स्थल मंडल। तो सूर्य का बीच का भाग यानी कि बीच का जो भाग है इसे हम लोग प्रकाश मंडल के रूप में जानते हैं। ऑप्शन नंबर बी सही होगा। इसके बाद अगला प्रश्न है चौदह नंबर, सूरज के ऊपर के भाग को क्या कहा जाता है? यानी सूरज का ऊपरी भाग को अधोमंडल, प्रकाश मंडल, वर्णमंडल या समताप मंडल। तो इसके ऊपरी भाग को वर्णमंडल कहा जाएगा। ऑप्शन नंबर सी सही है। पंद्रह नंबर प्रश्न, नॉर्वे में अर्धरात्रि के समय सूरज कब दिखाई देता है? नॉर्वे में 21 मार्च, 28 सितंबर या तो फिर 21 जून, फिर 22 दिसंबर। तो यह 21 जून होगा, यानी कि नॉर्वे में मध्यरात्रि का सूरज, यानी कि मध्यरात्रि में सूरज 21 जून को दिखाई पड़ता है। अगला प्रश्न 16 नंबर में हम लोग आ चुके हैं। ग्रह की अप, ग्रह की अपनी कक्षा से सूर्य से अधिकतम दूरी, यानी ग्रह जब घूमती है तो अपनी कक्षा से सूर्य से अधिकतम दूरी कहलाती है। अप, उपसौर, अपसौर दोनों इनमें से कोई नहीं। तो सूर्य यहाँ है और जब यह घूमते घूमते इस तरह से कक्षा होती है तो यह जो अधिकतम दूरी यहाँ से हुई और इधर न्यूनतम दूरी हो जाएगी जब घूम करके ग्रह यहाँ आएगा, तो यहाँ की अधिकतम दूरी, तो यह दूरी अपसौर के रूप में जाना जाता है, इसे अपसौर कहेंगे। और यहाँ की दूरी न्यूनतम हो जाएगी तो यह उपसौर कहलाएगी। तो यहाँ पे प्रश्न है कि ग्रह की अपनी कक्षा से सूर्य से अधिकतम दूरी क्या होगी, तो आपका यह ऑप्शन नंबर बी अपसौर हो जाएगा। सत्रह नंबर प्रश्न है, एक ग्रह की अपनी कक्ष में, अपनी कक्षा में सूर्य से न्यूनतम दूरी, अभी इसकी चर्चा हम लोग कर चुके हैं, न्यूनतम दूरी उपसौर कहलाएगी और अधिकतम दूरी अपसौर कहलाएगी। तो ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पे सही होगा। इसके बाद 18 नंबर प्रश्न है, सूर्य के धरातल का तापमान लगभग कितना होता है? तो यह लगभग में पूछा गया है, सूर्य पे जाकर के कोई इसका एक्यूरेट टेम्परेचर आज तक नहीं निकाल पाया है, लेकिन एक लगभग के अनुसार से यहाँ पे हम लोग समझेंगे। तो सूर्य के धरातल का, सूर्य के सतह का तापमान 6000 डिग्री सेल्सियस होता है, यानी कि 6000 डिग्री सेल्सियस यानी सतह का तापमान है। तो ऑप्शन डी होगा।
उन्नीस नंबर प्रश्न है, मध्यरात्रि का सूर्य किस क्षेत्र में दिखाई देता है? भूमध्य सागरीय क्षेत्र में या तो फिर भूमध्य रेखीय क्षेत्र में, आर्कटिक क्षेत्र में, जापान से पूर्व के क्षेत्र में। तो यह आपका आर्कटिक क्षेत्र में दिखाई देगा, ऑप्शन नंबर सी होगा। अगला प्रश्न है, सूर्य के रासायनिक संगठन में, सूर्य के रासायनिक संगठन में हाइड्रोजन का प्रतिशत कितना है? तो सूर्य के रासायनिक संगठन में हाइड्रोजन और हीलियम है, एच ई, हाइड्रोजन और हीलियम, और यहीं पे हाइड्रोजन का प्रतिशत 71 है, सबसे अधिक है, और शेष हीलियम के अलावा अन्य गैसें भी हैं। तो ऑप्शन नंबर ए होगा। अगला प्रश्न है 21 नंबर, सूर्य के सबसे दूर का ग्रह है, यानी सूर्य का, सूर्य के सबसे दूर का ग्रह कौन सा है? प्लूटो, बुध, बृहस्पति, वरुण। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा वरुण। यानी कि क्रम में यदि हम लोग चर्चा करें तो वरुण को नेपच्यून कहा गया था, यानी कि बुध होगा सबसे नज़दीक, उसके बाद शुक्र होगा, शुक्र के बाद पृथ्वी, उसके बाद मंगल, फिर बृहस्पति, फिर शनि, फिर यूरेनस और अंत में नेपच्यून, जिसे वरुण कहा गया है। अगला प्रश्न है 22 नंबर, सूर्य यानी सूर्य के प्रकाश को धरती पर पहुँचने में कितना समय लगता है? तो यह आठ दशमलव तीन मिनट सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी तक आने में लगता है। ऑप्शन नंबर ए होगा सही। अगला प्रश्न है तेईस नंबर, कौन सा ग्रह सूर्य के सबसे निकट है? फिर वही प्रश्न आ चुका है, सबसे नज़दीक बुध है, उसके बाद शुक्र और अंततः आपका नेपच्यून मिलेगा। तो ऑप्शन के अनुसार से यदि हम लोग ढूंढें सही उत्तर क्या होगा इस प्रश्न का, तो आपका बी होगा बुध। इसके बाद अगला प्रश्न है चौबीस नंबर, बुध सूर्य का एक चक्कर लगाने में कितना समय लेता है? तो बुध सूर्य का एक चक्कर लगाने में सबसे कम समय अठासी दिन लेता है। और चंद्रमा, इसमें बुध में इस ग्रह की बात करें तो बुध में चंद्रमा की तरह भी कलाएँ होती है। अगला प्रश्न है पच्चीस नंबर, किस ग्रह में चंद्रमा की तरह कलाएँ होती है? इस प्रश्न को हम लोग पीछे देख चुके हैं, बुध में चंद्रमा की तरह कलाएँ होती है। अगला प्रश्न है छब्बीस नंबर, दो ग्रह जिनके उपग्रह नहीं है, दो ऐसे कौन से ग्रह हैं जिनमें उपग्रह नहीं है? तो बुध और शुक्र, इसके पास उपग्रहों की संख्या शून्य शून्य है, यानी कि एक भी उपग्रह इसके पास नहीं है। तो ऑप्शन नंबर बी होगा आपका सही। अगला प्रश्न है सत्ताईस नंबर, कौन सा ग्रह सूर्य का चक्कर सबसे कम समय में लगाता है? तो अभी इसकी चर्चा हम लोग कर चुके थे, बुध ग्रह है जो कि अठासी दिन में सबसे कम समय में सूर्य का चक्कर लगाती है और इसे तीव्र गति से चक्कर, यानी तीव्र गति से चक्कर लगाने वाला ग्रह पूछा जाए तो यही बुध होगा। और अक्षीय झुकाव सबसे अधिक, यानी किस ग्रह का अक्षीय झुकाव सबसे अधिक होगा तो बुध ही होगा। और चंद्रमा के समान दिखने वाला, चंद्रमा की तरह कलाएं पाए जाने वाला ग्रह बुध ही कहलाएगा। इसमें बहुत सारे प्रश्न बन चुके हैं। अगला प्रश्न है अट्ठाईस नंबर, किस ग्रह को पृथ्वी की बहन कहा जाता है? तो शुक्र को पृथ्वी की बहन कहा जाता है। शुक्र को शाम का तारा, शाम का तारा भी कहा जाता है। सुबह का, सुबह का तारा भी कहा जाता है और इसे भोर का तारा भी कह सकते हैं। चमकदार ग्रह, चमकीला ग्रह के रूप में भी जाना जाता है शुक्र, और गर्म ग्रह, गर्म ग्रह के रूप में भी जाना जाता है। इसके बाद अगला प्रश्न है उनतीस नंबर, सूर्य तथा पृथ्वी के निकटतम ग्रह कौन है? सबसे नज़दीक का ग्रह कौन है? तो ऑप्शन है बुध तथा शुक्र, शुक्र तथा बुध, बुध तथा मंगल, बुध तथा बृहस्पति। यानी पृथ्वी, सूर्य तथा पृथ्वी के निकट, सूर्य तथा पृथ्वी के निकट तो बुध और शुक्र हो जाएगा। जैसे इसकी जो प्रारंभ करेंगे तो बुध पहले आता है, उसके बाद शुक्र, बुध शुक्र, और इसके बाद तीसरे स्थान पे पृथ्वी, दूरी के अनुसार से तो बुध और शुक्र हो गया। तो ऑप्शन नंबर ए आपका सही होगा, बुध और शुक्र। अगला प्रश्न है तीस नंबर, यूरोपवासी किस ग्रह की पूजा देवी के रूप में करते थे? तो यह ऑप्शन ए ही हो जाएगा, शुक्र ही होगा। यानी यूरोप के लोग शुक्र ग्रह को देवी की तरह पूजा करते थे। पूजा करने का कारण यह है कि इसे सौंदर्य देखने में यह ग्रह अच्छा लगता था, सौंदर्य का देवता के रूप में, सौंदर्य की देवी के रूप में यह जाना जाता था। अगला प्रश्न है इकतीस नंबर, सौर मंडल का सर्वाधिक गर्म ग्रह कौन है? इसे हम लोग देख चुके हैं, शुक्र सौर मंडल का सर्वाधिक गर्म ग्रह है। अगला प्रश्न है बत्तीस नंबर, पृथ्वी के भ्रमण की गति है, पृथ्वी के भ्रमण की गति कितनी है?
28 किलोमीटर प्रति मिनट, यही आपका हो जाएगा 28 किलोमीटर प्रति मिनट है, यानी कि एक मिनट में 28 किलोमीटर की गति पृथ्वी यानी भ्रमण की गति होती है। ऑप्शन नंबर ए होगा। अगला प्रश्न है 33 नंबर, पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती है, पूर्व से पश्चिम, पश्चिम से पूर्व, उत्तर से दक्षिण, दक्षिण से उत्तर। तो पृथ्वी अपने अक्ष पर पश्चिम से पूरब की ओर घूमती है, इस वजह से पूर्व में सूर्योदय और पश्चिम में सूर्यास्त हो-, होता है। अगला प्रश्न है 34 नंबर, आकार की दृष्टि से सौर मंडल में पृथ्वी का कौन सा स्थान है? तो आकार की दृष्टि से यदि बात करें तो सबसे पहले बृहस्पति होगा, इसके बाद दूसरे स्थान पर शनि होगा, तीसरे स्थान पर अरुण और चौथा स्थान पर वरुण और पांचवें स्थान पर पृथ्वी होगा। तो आकार की दृष्टि से पांचवें स्थान पर आपका पांचवें स्थान पर हो जाएगा, सी नंबर ऑप्शन है। इसके बाद 35 नंबर प्रश्न की शुरुआत हम लोग कर लेते हैं। नीला ग्रह के नाम से जाना जाता है, नीला ग्रह के नाम से क्या जाना जाता है? मंगल, शुक्र, पृथ्वी, यूरेनस। तो पृथ्वी को नीला ग्रह के रूप में जाना जाता है, ऑप्शन नंबर सी। और इसका कारण पृथ्वी पर पानी की उपस्थिति है, पानी की उपस्थिति के कारण यह नीला दिखता है, इसे नीला ग्रह में जाना जाता है। 36 नंबर प्रश्न है, सूर्य और पृथ्वी के मध्य न्यूनतम दूरी होती है। सूर्य और पृथ्वी के मध्य कम दूरी 22 दिसंबर, 21 दिसंबर, 22 सितंबर या तो फिर 3 जनवरी होगा। तो 36 का 3 जनवरी होगा, ऑप्शन नंबर डी होगा, जिसे अपसौर के रूप में जाना जाता है। अगला प्रश्न है 37 नंबर, सूर्य और पृथ्वी के मध्य अधिकतम दूरी होती है। तो अधिकतम दूरी कब होगी यह पूछा गया है। तो आपका 4 जुलाई को मध्य सबसे अधिक दूरी होती है, जिसे उपसौर के रूप में जाना जाता है। अगला प्रश्न है 38 नंबर, पृथ्वी सूर्य की परिक्रमा करती है लगभग तीन सौ पैंसठ दशमलव दो पाँच दिन में परिक्रमा करती है। 38 का हो गया ऑप्शन नंबर बी, यानी कि तीन सौ पैंसठ दशमलव दो पाँच दिन में सूर्य यानी पृथ्वी सूर्य की परिमा-, परिक्रमा कर लेती है। उनचालीस नंबर प्रश्न है, पृथ्वी का प्राकृतिक उपग्रह, पृथ्वी का प्राकृतिक उपग्रह क्या है? आर्यभट्ट, रोहिणी, चंद्रमा या तो मंगल। तो पृथ्वी के पास एक ही उपग्रह है जो कि प्रकृति के द्वारा बनाया गया है और वह है चंद्रमा।
अगला प्रश्न है चालीस नंबर, दिन और रात होने का क्या कारण है? तो दिन और रात होने का कारण है पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूर्णन, यानी कि अपने अक्ष पर घूर्णन के कारण दिन रात, और पृथ्वी का अपने अक्ष पर परिक्रमण के कारण ऋतु में परिवर्तन होता है, इसे भी याद रखेंगे। अगला प्रश्न है, पृथ्वी पर दिन रात की अवधि समान होती है। कहाँ पे दिन रात की अवधि समान होती है? तो ऑप्शन आपका भूमध्य रेखा पर होगा। जैसे जिस प्रकार से इस प्रकार से ग्लोब की रचना आप करेंगे तो यहाँ पे जो भूमध्य रेखा होती है, यह भाग भूमध्य रेखा, यहाँ पे दिन रात की अवधि समान होती है। अगला प्रश्न है बयालीस नंबर, दक्षिणी गोलार्ध में सबसे लंबा दिन कब होता है? तो यह हो जाएगा बाईस दिसंबर, ऑप्शन नंबर डी होगा। इसके बाद अगला प्रश्न है, कौन सा तारा पृथ्वी का सर्वाधिक समीप है? तो यह सूर्य होगा। सूर्य भी एक तारा है जो सबसे अधिक पृथ्वी के नज़दीक है, ऑप्शन नंबर सी होगा। इसके बाद अगला प्रश्न है चौवालीस नंबर, पृथ्वी को गोलाकार बताने वाला प्रथम विद्वान कौन था? पृथ्वी को गोलाकार बताने वाला प्रथम विद्वान पाइथागोरस था, जो गणितज्ञ भी थे और खगोल शास्त्र भी थे। इसके बाद अगला प्रश्न है पैंतालीस नंबर, यदि पृथ्वी पर एवं अंतरिक्ष के बीच से वायुमंडल को हटा हुआ माना जाए तो आसमान का रंग कैसा दिखेगा? तो यह आपका ब्लैक यानी कि काला दिखेगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है छियालीस नंबर, ध्रुव पर दिन की अवधि कितनी होती है? तो ध्रुव पे जब ग्लोब की रचना आप करेंगे तो ध्रुव यहाँ हो गया इस पार्ट में, या उत्तरी ध्रुव होगा या दक्षिणी ध्रुव, तो दिन रा, दिन रात की अवधि छः माह होती है। छः माह का दिन और छः माह की रात्रि होती है। इसके बाद सैंतालीस नंबर प्रश्न है, किस ग्रह का औसत घनत्व सबसे अधिक होता है? तो पृथ्वी एक ऐसा ग्रह है जिसका औसत घनत्व यानी एवरेज डेंसिटी सबसे अधिक होती है, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। इसके बाद अगला प्रश्न है अड़तालीस नंबर, पृथ्वी का ध्रुवीय व्यास उसके विषुवतीय व्यास से कितना कम है? तो यह तैंतालीस किलोमीटर कम हो जाता है। इसके बाद अगला प्रश्न है उनचास नंबर, पृथ्वी की अपनी कक्षा में गति होती है। पृथ्वी की अपनी कक्षा में गति क्या होती है? तो पश्चिम से पूर्व की दिशा में होती है। संभवतः यह प्रश्न एक बार और आ चुका था, रिपीट हो चुका है, तो चलिए ए नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। अगला प्रश्न है पचास नंबर, पृथ्वी की धुरी है, तो यह झुकी हुई होती है, यानी पृथ्वी ग्लोब की रचना आप करेंगे तो इस प्रकार से इसे 90 डिग्री लेंगे तो यह झुकी हुई रहती है, यानी कि यह धुरी या अक्ष झुकी हुई कहलाती है। तो ऑप्शन नंबर ए आपका सही होगा। तो इस प्रकार से इस वीडियो के माध्यम से कुल 50 से अधिक प्रश्नों का हम लोग जो संग्रह किए थे उसका अध्ययन किए।
इसके बाद हम लोग इसी तरह से जब तक परीक्षा नहीं होती है तब तक हम लोग हर चैप्टर से जो महत्वपूर्ण प्रश्न है, परीक्षा में पूछे गए प्रश्न है, उनका अध्ययन करें अध्ययन करते चलेंगे। बस आज के वीडियो में इतना ही। Thanks for watching, good bye.